subscribe करिए Mantu Online चैनल को mobile internet online technology video सबसे पहले पाने के लिए और दबाइए बेल आइकन को।
तो दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से एक नए वीडियो के साथ। आज की वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि आप अपने कोई भी फ़ोटो का बैकग्राउंड कैसे चेंज कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं इस फ़ोटो में मैंने अपना फ़ोटो का बैकग्राउंड चेंज किया है। पहले ये ऐसे दिखता था, आप देख सकते हैं, और अब ये ऐसे दिखता है। ये मैंने खुद से किया है, वो भी अपने मोबाइल से। कोई भी लैपटॉप और कोई भी कंप्यूटर की ज़रूरत नहीं पड़ी, मैंने खुद अपने मोबाइल से करा है। तो चलिए मैं आप लोग को बताता हूँ कि ये मैंने कैसे किया है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। वीडियो शुरू करने से पहले करूँगा एक रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ नीचे लाल बटन को दबा के सब्सक्राइब कर लें। चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। किसी भी फ़ोटो का बैकग्राउंड चेंज करने के लिए सबसे पहले आना है आपको अपने प्ले स्टोर में। चलिए मैं अपने प्ले स्टोर में चलता हूँ। ये देखिए मैं प्ले स्टोर में आ गया और यहाँ पर सर्च बार में टाइप करना है आपको पिक्स आर्ट। ये पिक्स आर्ट की एप्लीकेशन आ गई, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर मैंने पहले से डाउनलोड कर रखा है, आप डाउनलोड कर लीजिएगा। यहाँ पर मेरा देखिए ओपन का ऑप्शन आ रहा है क्योंकि मैंने पहले से डाउनलोड कर रखा है। अब यहाँ पर मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। चलिए देखिए कुछ इस तरह से ये ओपन होता है। थोड़ा हमें वेट कर लेना है। देखिए ये पहले आपसे साइन इन मांगेगा, हमें साइन इन नहीं करना, यहाँ पर सिंपली हमें स्किप करना है। देखिए मैं यहाँ पर स्किप कर दिया और यहाँ पर ये कुछ तरह ऐड दिखाएगा, यहाँ से हमें क्रॉस पे डाल के हटा देना है इसको। अब यहाँ से हम अपनी एडिटिंग शुरू कर सकते हैं। सबसे पहले आपको कोई भी एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेनी होगी। चलिए मैं अपना एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ जिसका मुझे बैकग्राउंड चेंज करना है। तो यहाँ पर देखिए ऑल फ़ोटोज़ का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर आप वीडियो भी एडिट कर सकते हैं। फ़िलहाल हम फ़ोटो एडिट कर रहे हैं। चलिए मैं फ़ोटो के ऑप्शन पे आता हूँ। यहाँ पर देखिए हमारे सारे ऑल फ़ोटो आ गए। यहाँ से आपको लिस्ट मिल जाएगी जो भी आपने अपने फ़ोन में सेव कर रखा होगा, देख सकते हैं आप कुछ इस तरह से। चलिए फ़िलहाल मैंने कैमरे में है फ़ोटो मेरा, तो चलिए मैं कैमरे का ऑप्शन खोल लेता हूँ और एक फ़ोटो आपको एडिट करके दिखाता हूँ। एक फ़ोटो का बैकग्राउंड चेंज करके मैं दिखा रहा हूँ आपको। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये मेरा बेटा है, मैं इसका बैकग्राउंड चेंज करके दिखा रहा हूँ।
यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह से एक ऐड आएगा, इसको हमें हटा देना है। देखिए अब इस तरह से ये फ़ोटो आ गया। अब इस फ़ोटो को, इस फ़ोटो का हमें बैकग्राउंड चेंज करना है। तो इसके लिए देखिए यहाँ पर नीचे टूल्स दिए गए हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग-अलग तरीके का टूल्स है। इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि इसका बैकग्राउंड कैसे चेंज करना है। तो यहाँ पर देखिए टूल्स का ऑप्शन आ रहा होगा, यहाँ पर हमें क्लिक करना है और यहाँ पर फ्री क्रॉप पे ऑप्शन पे क्लिक करना है। देखिए मैं इस पर क्लिक कर दिया और यहाँ से देखिए यहाँ ब्रश, ब्रश है और यहाँ पर देखिए रबड़ है। ये ब्रश है यहाँ पर ऐसे करके पेंट करने के लिए और ये रबर है यहाँ पर इसको मिटाने के लिए। तो हमें यहाँ पर सबसे पहले हमें ये करना है, जितना हमें बैकग्राउंड जितने एरिया का हमें चेंज करना है, सबसे पहले यहाँ ब्रश पे क्लिक करके हमें इसको पेंट कर लेना है ऐसे करके। देखिए जैसे कि मैं यहाँ पर कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं। एक एग्जाम्पल के लिए मैं आपको ये दिखा देता हूँ। देखिए जितनी देर दूर मैंने यहाँ पर इसको पेंट किया है उतनी दूर देखिए, सिर्फ उतनी दूर का एरिया, एरिया आ रहा है, बाकी नहीं आया है। तो चलिए मैं पहले इसको पूरा कर लेता हूँ, फिर मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। देखिए मैं कुछ इस तरह से इसको कर लेता हूँ। यहाँ से आप ब्रश का साइज़ छोटा बड़ा कर सकते हैं, देखिए छोटा बड़ा कर सकते हैं आप। और अगर आपसे कुछ जैसे देखिए ये बाहर मैं इसको पेंट करूँगा, ये बाहर का एरिया आ गया, तो इसको मिटाने के लिए यहाँ पर रबर दिया गया है। देखिए मैं इस रबर पे क्लिक किया और यहाँ पर इसको मैं मिटा दिया। तो हमें सिर्फ उतना ही एरिया लेना है जितना का हमें बैकग्राउंड चेंज करना है। अब देखिए ये कुर्सी पे बैठा है तो मुझे कुर्सी को काट के सिर्फ मुझे इसका फेस लेना है, इसकी पूरी एरिया लेना है जितने भी ये बैठा हुआ है। देखिए मैं इसको पेंट कर लेता हूँ और पेंट करके मैं आपको बताता हूँ। ये मैंने पूरा एरिया ऐसे करके पेंट कर लिया है। अब मैं यहाँ से देख लूँगा कि कौन-कौन सा मेरा एरिया छूट रहा है। देखिए यहाँ से छूट कुछ भी नहीं रहा है और ये थोड़ा-थोड़ा सा ज़्यादा आ रहा है। देखिए यहाँ पर आ गया, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देख सकते हैं आप, यहाँ पर भी आ रहा है ज़्यादा। तो हमें इसको ना रबड़ से हमें क्या करना है, इसको मिटा देना है। तो चलिए मैं यहाँ पर रबड़ वाले ऑप्शन पे जाता हूँ और यहाँ पर हम मिटा देते हैं इसको, जहाँ जहाँ पर हमें ज़्यादा हो रहा है। तो देखिए मैं कुछ इस तरह से इसको मिटा रहा हूँ। थोड़ी सी मेहनत लगती है, पर आपको अगर अच्छे से चाहिए तो थोड़ी सी मेहनत तो करनी पड़ेगी। तो चलिए मैं इसको अच्छे से मिटा देता हूँ जहाँ जहाँ से जो जो एरिया हमारा ज़्यादा आ रहा था। तो देखिए हमने यहाँ पर देखिए थोड़ा सा यहाँ पर भी आ रहा है ज़्यादा, हम यहाँ पर भी इसको मिटा देते हैं। थोड़ा सा यहाँ पर आ रहा है, चलिए ये भी हमने कर दिया। और हम देख लेते हैं कहाँ पर है ज़्यादा। थोड़ा सा ये फिंगर के पास आ गया, थोड़ा सा यहाँ पर भी है। और देख लेते हैं, अब देखिए यहाँ पर है थोड़ा सा, यहाँ पर हम इसको कर लेते हैं।
और यहाँ पर थोड़ा सा कान के पास भी है, देखिए थोड़ा यहाँ भी है, हम इसको भी कर लेते हैं। और थोड़ा सा यहाँ पर भी है। अगर हमसे यहाँ कोई मिस्टेक हो जाती है तो देखिए हम यहाँ से दोबारा यहाँ ब्रश पे आके यहाँ पर हम पेंट कर सकते हैं इसको। देखिए हमने ये कर लिया है और हमें ये देख लेना है अच्छे से कि कहीं कोई दिक्कत तो नहीं हुई, अच्छे से हो गया कि नहीं। अब ये पूरा होने के बाद हमें सिंपली इस तीर के निशान पे क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए कुछ अच्छे से नहीं हुआ, मैं इसको फिर से करके लेता हूँ थोड़ा सा। फिर से मैं ब्रश वाले ऑप्शन पे जाता हूँ और थोड़ा सा यहाँ पर फिर से कर लेता हूँ थोड़ा सा ये एरिया। देखिए ये हो गया अब। और यहाँ पर अब हमें सिंपली यहाँ तीर के ऑप्शन पे जाके हमें देख लेना है कि कहीं अच्छे से देख लेना, कहीं कोई दिक्कत तो नहीं आ रही। थोड़ा सा यहाँ पर हमें फिर से छूट रहा है, चलिए मैं फिर से यहाँ पर मिटा देता हूँ इसको ब्रश वाले ऑप्शन पे जाके। अगर हमसे गलती होती है तो हम यहाँ पर दोबारा इसको पेंट कर लेंगे कुछ इस तरह से। और अब देखिए ये हो गया। अब हमें इसको सिंपली सेव कर देना है। देखिए थोड़ा सा टाइम लग रहा है और ये देखिए ये सेव हो गया। अब फिर से एक बार तीर पे क्लिक करना है और यहाँ से फिर आपके पास ऐड आएगा, यहाँ से हमें इसको काट देना है। और यहाँ पर देखिए हमें सेव टू गैलरी पे क्लिक करना है। अब देखिए गैलरी में सेव हो गया। अब हमें इसका बैकग्राउंड चेंज कर लिया। अब चलिए हम इसको ऐप को पहले हटा देते हैं, एक बार काट देते हैं। देखिए हमने ये ऐप को काट दिया। अब हमें फिर से पिक पिक्स आर्ट ऐप को खोलना है, नहीं तो हमें सिंपली यहाँ पर एल्बम में जाना है और हमें वो फ़ोटो सेलेक्ट करनी है जिस बैकग्राउंड के ऊपर हमें वो जो हमने अभी फ़ोटो कटिंग करी है उसको लगाना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर कुछ इस तरह से बैकग्राउंड लोड करके रखा हुआ है, देखिए कुछ इस तरीके से। अब देखिए जैसे कि मैं मुझे ये अच्छा लग रहा है तो चलिए मैं इस पे उस फ़ोटो को सेव करूँगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको यहाँ से शेयर करना है और यहाँ पर देखिए पिक्स आर्ट का एप्लीकेशन आ रहा है, इस पे हमें क्लिक करना है। देखिए ये खुल रहा है, थोड़ा सा वेट कर लेना है हमें। देखिए खुला खुल गया। अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शन आ रहे होंगे, यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये देखिए।
यहाँ पर काफ़ी सारे काफ़ी सारे ऑप्शन में से हमें देखिए यहाँ पर ऐड फ़ोटो पे क्लिक करना है। चलिए मैं इस प्लस के निशान पे ऐड फ़ोटो पे क्लिक कर लेता हूँ। अब देखिए जो हमने फ़ोटो कटिंग करी थी वो देखिए यहाँ पर आ गया। ये फ़ोटो देखिए यहाँ पर अगर आपको ऐसे नहीं मिलता है तो यहाँ पर जो पिक्स आर्ट की एप्लीकेशन होती है, मतलब जो फाइल अलग बनी होगी पिक्स आर्ट की, देखिए ये बना हुआ है। हम इस पर क्लिक किए और ये देखिए ये वाला फ़ोटो हमें यहाँ से सेलेक्ट कर लिया और यहाँ से हमें ऐड कर लिया। अब देखिए अब ये यहाँ से ऐड हो गया। अब देखिए ये हमने इसको हमें अपने हिसाब से जहाँ पर हमें इसको रखना है रख सकते हैं। अब देखिए यहाँ से हम इसको बड़ा छोटा भी कर सकते हैं। देखिए बड़ा छोटा ऐसे करके कर सकते हैं। और देखिए मैंने इसको फ़िलहाल इतना छोटा करके यहाँ पर देखिए यहाँ पर कुछ इस तरह से सेट कर दिया। अब देखिए कितना अच्छा लग रहा है। देखिए अब हम ये कहाँ था और इसको मैंने कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। देखिए कितने आसानी से बैकग्राउंड चेंज हो गया ये, और देखने में भी कितना अच्छा लग रहा है। देखिए हम अपने हिसाब से इसको यहाँ भी रख सकते हैं, आपके आप जहाँ रखना चाहते हैं इसको यहाँ रख सकते हैं। देखिए ये जो नेचुरल बैकग्राउंड है, जो एरिया है, ये आपको गूगल सर्च करके वहाँ से आप नेचुरल इमेज सर्च करेंगे तो अपने आप आपके पास बहुत अलग-अलग तरह की इमेज आ जाएगी। तो आप उसको वहाँ से लोड करके और उसके ऐसे जैसे मैंने अभी किया है उस पर अपना फ़ोटो सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर सिंपल ये फ़ोटो सेट कर दिया और यहाँ पर हम इसको सेव कर देंगे। सही के निशान पे हमने क्लिक कर दिया, ये यहाँ पर सेट हो गया। और यहाँ से आप इसमें अलग-अलग तरह के ऑप्शन हैं। यहाँ से आप इस पर टेक्स्ट डाल सकते हैं, इस पर आप कुछ लिख सकते हैं, यहाँ पर आप बॉर्डर फिट कर सकते हैं। यहाँ पर बॉर्डर फिट देखिए कैसे करते हैं। यहाँ पर देखिए ये देखिए सफ़ेद बॉर्डर आ गया, हम ब्लैक डालेंगे तो ब्लैक आ जाएगा। यहाँ पर देखिए अलग-अलग तरीके का यह हो गया। अब देखिए कितना अच्छा लग रहा है। अब यहाँ से हम इसको सेव कर देंगे। देखिए हमने यहाँ से सेव कर दिया और यहाँ से फिर से तीर के निशान पे हमें क्लिक करना है। अब कुछ इस तरह से ऐड आएगा आपके पास। हमें सिंपली क्या करना है, यहाँ से इसको कट कर देना है ऐड को। अब देखिए फिर से हमें तीर पे मारना है। अब देखिए यहाँ से फिर ऐड आएगा, हमें इसको कट कर देना और यहाँ पर सेव टू गैलरी पे क्लिक कर देना। देखिए गैलरी में सेव हो गया। चलिए मैं आपको वो फ़ोटो दिखा देता हूँ जो अभी हमने, जिसका बैकग्राउंड हमने चेंज करके दिखाया है। यहाँ सिंपली आ जाना है अपने एल्बम में हमें। देखिए ये मैं एल्बम में आ गया और यहाँ से हमें, यहाँ से देखिए हमें पिक्स आर्ट को ढूंढना होगा। यहाँ पर देखिए पिक्स आर्ट आ गया, ये देखिए ये आ गया हमने। और ये देखिए अब देख सकते हैं आप कुछ कुछ इस तरह से दिखता है ये। देखिए कितना क्यूट लग रहा है। आप जूम करके भी देख सकते हैं, ये एचडी में सेव होता है। इसमें आपको ये नहीं है कि पिक्चर क्वालिटी ख़राब होगी। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। ये कहाँ बैठा था, हमने इसको कहाँ पहुँचा दिया। तो बस इसी तरह से आप बड़ी आसानी से बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं किसी भी फ़ोटो का। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। वंदे मातरम।